राधे राधे कृष्यन का नहीं या गुपाल प्यारों तुली बज़ेगी या श्री कृष्णा लिलाएं जिन से पूरित है या भागवद ग्रन्त प्रकर्ण चला अधा भागवद जी को पुराण तिलक कहा गया समस्त पुराणों में यहा श्रेष्ट है वैश्नवों का परमधन भागवद जी को कहा गया जद वैश्नवानाम परमधनम महात्मि में चटवे अध्याय में बयासी भाईश्लों काता है स्रीमद भागवतम पुराण तिलकम यद वैश्नवानाम धनम यस्मिन पारम हंस्य मेव ममलं ज्ञानम परम गीयते यत्रक ज्ञान विराग भक्ति सहितम नैश्कर्म यमाविश्कृतम तच्छनवन प्रपथन विचारन परो भक्त्या भिमुच्ये नरह पुराण तिलक यानी पुराणों में सुरेष्ट जैसे योगा लगीत में स्री ठाकुर जी के लिए एक सब्द प्रियुक्त हुआ दस्म इसकंद के पैंतिस्वे अध्याई में दरसनिय तिलको बनमाला यानि ये स्यामसुंदर जो है न दरसनिय यानि जितने भी देखने योग्य वस्तुएं हैं दरसनिय यानि द्रिश दहतु शे अनियर प्रत्य यानि दरसन करने योग्य जितने भी वस्तुएं हैं उनमें ये तिलक हैं दसमे शकंद के 35 अध्याई में दसवाइश लोग दरसनिय तिलको बनमाला दिव्य गंद तुलसी मध मत्तई ही तो दरसनिय तिलक का अर्थ संतों ने किया दरसनी यानि जितनी भी दरसन करने योग्य देखने योग्य इस चराचर जगत में संपून ब्रह्मांड में जितनी भी वस्तुएं हैं जितने भी पदारत हैं जितने भी रूप रासियां है उनमें तिलक तिलक यानि स्रेष्ट सर्वोत्तम जहां जिसको रूप की परावधी कह सकते हैं उससे आगे और कुछ दर्सनिय है ही नहीं इसलिए गोपियों ने कहा था वेड़ु गीत में अक्षण बताम फलविनम न परम विदामह सक्या पशूनन विवेशयतोर वयस्याई ही वक्त्रम ब्रजे सशुतेयो रनवेन जिष्टम ये इर्वा निपीत मनरक्त कटाक्षम उक्षम वपियां कहती हैं बेड़ु गीत में दसमिशकंद के 21 अध्याय में परतम इस लोग बेड़ु गीत का उले अक्षण बताम अक्षण बताम यानि आखों बाले जो हैं अक्षण बानी आखें जिनके हैं वो अक्षण वान अक्षण बताम यानि आखों वाले जो हैं उनकी आखों का इदम भलम उनकी सार्तकता इसी में हैं न परम बिदामहा श्री कृषण दर्सन के अतरिक्त भी कोई दूसरा फल है ऐसा हम नहीं जानती हो ही नहीं सकता है ही नहीं हैं अक्षण बताम भलम इदम न परम बिदामहा सक्ष्यह अरी सक्ष्यो पशूनन विवेशयतह वयस्याई वयस्याई माने अपने सक्षाओं के साथ में पशून अनू पशून याने गायों के अनू माने पीछे पीछे विवेशयतह माने प्रिवेश कर रहे हैं चाहे गोष्ट में प्रिवेश कर रहे हैं चाहे गोष्ट में प्रिवेश कर रहे हैं साइंग काल की विला में गोचारन से जो लोटते हैं तो गोष्ट में प्रिवेश कर रहे हैं अत्वा प्रात्यकाल की विला में गौचारण के लिए गायों को ले जा रहे हैं तो व्रिंदावन में प्रिवेश कर रहे हैं तो विवेश सयतह बयस्य वक्त्रम वर्जेस सुतयोह अनुवेशन चिष्टम वर्जेस सुतयोह यानि कृष्ण बलरामयोह कृष्ण और बलराम इनका वक्त्रमने इनकी दिव्य आभा, दिव्य सौंदर्य, दिव्य मुक कमल का जिन्होंने दर्शन किया अनुवेणु जुष्टम क्या सोबा है? अनुवेणु वेणु दारन किये हुए है श्याम सुन्दर वेणु कूजन करते भए गायों के पीछे पीछे चलते हैं वेणु निनाद करते भए गायों को बुलाते भी हैं तो वेणु के माध्यम से गोपियों का इश्मन करते हैं तो वेणु के माध्यम से तो वेणु निनाद करते भए अनुबेणु जिष्टम याईरवा निपीतम अनुरक्त कटाक्ष मोक्षम अथवा यही माने जिनके द्वारा निपीतम माने निश्चे सरूप से पान किया जा रहा है यानि एकदम तनमे हो करके अपनी सुदिवुद भूल करके देहान उसंधान तनक भी देहान उसंधान नहीं रह जाता है और कटाक्ष मोक्षम वह अपनी तिरशी चितबन से देख रहे हैं स्याम सुदर तो उनकी इस अदा ऐसी जो दिव्य संदरी से संयुक्त उनकी इस क्षभी का जो धरसन करते हैं वस्तुतह वही आँखों वाले हैं वही उनी के नेत्र धन्य हैं उनी की आँखें धन्य हैं अक्षन वताम फलम विदम ब्रजेश सुतयोह का अर्थ यद भी आचारियों ने श्री राधा माधव यह अर्थ भी किया है जीव को स्वामी जी लिखते हैं व्रजेश नंदः व्रजेश यानि नंदबाबा और व्रजेश व्रिशभानू व्रिशभानू बाबा व्रजेश सुताष्च व्रजेश सुताष्च व्रजेस सुतह माने श्याम सुंदर और व्रजेश सुतायानि श्री राधारानि ब्रजेस सुताष्च ब्रजेस सुताष्च ब्रजेस सुताष्च ब्रजेस सुताष्च श्री कृष्णह ब्रजेस सुताष्च श्री राधा तयोहो श्री राधा मानवेयोहो वक्त्रम यही निपीतम तयोह यानि उन दोनों का वक्त्र माने मुख मंडल का उनकी दिब पिछवी का निरंतर जिनके द्वारा पान किया जा रहा है वही नेत्र धन्य हैं वही सार्तक हैं निर्विशेश वाधी लोग जो होते हैं निरुगुन ब्रह्म का वह समाधी लगाते हैं उसी ज्योती का ध्यान आधी करते हैं वह उनकी जो साधना है उसकी परावधी है उसका जो परम लक्ष है कईवल्य की प्राप्ति निर्विशेश में अवस्थिति और सामान ने जो माईक नाम रूप है वह उनको अपनी और आक्रिष्ट नहीं कर सकता वह प्राक्रित जगत से बहुत आगे चले जाते हैं जैसे के लेकन यह रूप जो गोपियां वणन कर रही हैं क्योंकि दरसनी यह तिलक है यह रूप ऐसा है कि जिन्होंने जो एकदम निर्विशेश की परावधी पर पहुंच गए सामान नाम रूप जिनको अपनी आक्रिष्ट नहीं कर सकते उनके भी मन को उनके भी चित को बलात अपनी और खींच लेता है इसलिए कहा दरसनी यह तिलक एक बहुत बड़े विद्वान हुए कासी में स्री मदुशूदन सर्श्वती पाज जी अपने समय के बड़े धुरंधर विद्वान यहां तक कि गुसाई जी ने जो रामचर्थ मानस लखी तो चूंकि वह हिंदी भासा में लखी तो कासी के जो दुरंधर विद्वान थे हुआ उसको रामचर्थ मानस जी को प्रामाडिकता नहीं दे रहे थे यह तो हिंदी का ग्रंत है ऐसे कभी की कल्पना भी हो सकती है और गुसाई जी की बढ़ती हुई प्रतिष्ठा से कुछ उनके मन में इरश्या आदी भी उत्पन हो गई तो लेकिन मानस की दिनो दिन प्रतिष्ठा बढ़ती जा रही थी तो सभी विद्वानों ने निर्णे किया कि मदुसूदन सर्श्वती जी बड़े धुरंधर विद्वान है भक्ती और ज्ञान तोनों का समन्वे मदुसूदन सर्श्वती जी ने किया ज्ञान का जो सबसे बड़ा गरंत अद्वईत सिद्धी लिख करके उन्होंने अपनी ज्ञान में पारंगता निपुनता बताई अद्वईत सिद्धी बड़े-बड़े वेधानती लोग उसको पढ़ते हैं जो अद्वईत मारग के अवलंबी हैं और भक्ती मारग में जब वहां आए तो उन्होंने भक्ती रसायन छोटा सा गरंत है लेकिन बड़ा जबरदस्त गरंत है तो काशी के विद्वानों ने विचार किया कि मदशूदन सर्श्वती जी बहुत बड़े विद्वान है वह यदि प्रामाडिकता दे दें तो हम रामचर्त मानस को अंगीकार कर सकते हैं और उनको यह विश्वास था कि मदशूदन सर्श्वती जी तो संस्कृत के प्रामाडिकता क्यों देंगे तो सबरे पंडित सबरे विद्वान मिलके उनके समीप में गए गुसाई जी ने भी सहज में स्विकार कर लिया और रामचरित्र मानस उनके समक्ष ले जाया गया उन्होंने पढ़ा तो बड़े गदगद हुए क्योंको वहाँ भक्ती की महिमा को जानते थे उन्होंने का देखो जी यह जो जंगमस तुलसी तरू यह तुलसी दाजी है ना यह चलते फिरते तुलसी के पौधा है और उसकी मंजरी जो है वह यह मानस है और रामब्रमर और इस मंजरी के लोलोप यानि लोभी यानि भगवान जो है वह ब्रमर है तो बार-बार इस मंजरी के समीप में यानि इस मंजरी को छोड़ नहीं सकते यानि रामचर्त मानस में भगवान ही प्रतिष्ठित हैं वो भगवान का ही स्वरूप है ऐसी प्रामणा किता उन्होंने दी तो फिर सभी विद्वानों को मानना पड़ा और उनकी अनेक गरंत यहां तो कि गीता पर आप देखेंगे गुढ़ार तदीब का उनकी ठीका है इतनी दारशन की ठीका है वो कि उसका सामान हिंदी अर्थ भी ठीक से समझ में नहीं आपाता इतनी उनकी उससे पता चलता है कितनी प्रतिवावान थे कितनी बड़े विद्वान महापुरुष थे लेकन भूलते वे विरंदावन आएगे एक बार काशी में अपने रहते खुब चेला चेलिये खुब शिश्य परकर आता था पढ़ने के लिए अध्यापन कराते थे उन्होंने अपना परिचे दिया अध्वाईत वीती पतिकई रुपास्या अध्वाईत मार्ग के जो पतिक हैं जो अवलंबी हैं वो हमारी उपासना करते हैं जितने भी उसमें अध्वाईत मार्गी थे वो श्रीम मदसूदन सरस्वती जी से पढ़ने जाते थे उपासना के रहस्य जानने जाते थे गलती वही कि बिंदावन चले आए और बिंदावन में सन्योग उसे केसी घाट पे बैठ गए अब केसी घाट पे बैठ के जमना जी की विशाल लहरें एकदम स्वच्च जलब प्रवाहित हो रहा है और अपनी ब्रह्मज ज्योती का ध्यान करवे लग गए पर चक्कर पड़ेगो यहां तो ब्रह्मज ज्योती को ध्यान करें तो वो नील ज्योती सामने आएगी शाम सुन्दर सामने एक बालक को रूप बनाएके आएगी और जैसे ही शाम सुन्दर के रूप को देखा मदसूदन सरस्वती जी ने सोई बावरे है गए अरे ये बालक चलो कोई होगा यहीं का कोई बालक होगा फिर ध्यान लगाते हैं तो अब तो ध्यानी नहीं लगए तब श्री मदसूदन सरस्वती जी यहां से वावरे से है के मतलब उस रूप दरसनी तिलक जो दरसनी तिलक रूप कहा न गोपियों ने उस रूप को देख करके इतने वावरे है गए कि तन की सुद्वुदहु भूल गए इसलिए नाराण स्वामी जी ने कहा चाहे तू योग कर भृकुटी मद्य ध्यान धर चाहे नाम रूप मित्या जान के निहार ले जोलो तो ही नंद को कुमार नहीं द्रिश्टी पड़ो तोनो तू बैटके भले यी ब्रह्म को बिचार ले चाहे तू योग कर ले चाहे भृकुटी बंद करके ध्यान कर ले चाहे नाम रूप से रहित में वही आत्म सत्ता का अपनी का अनुभव कर ले जोलो तो ही नंद को कुमार नहीं द्रिश्टी पड़ो तोनो तू बैटके भले यी ब्रह्म को बिचार ले वाके बाद में ब्रह्म विचार नाए है पावेगो अब ये तो बावरे से है गए कासी में पहुँचे तो वोई रूप के दीवाने मस्ता ने तो अन्य सिस्षि परकर ने जब इनकी इस्तिती देखी तो सब बड़े आश्चरे में हमारे गुरु जी को क्या हो गया अरे महराज आपको आपको ये क्या हो गया क्या बताएं जब से ब्रिंदावन में गए हैं तब से कचु बीमारी सी हमें लग गई कर दो, आपको पिर्णा ने आपको ये उड़े जब से साथकों थ्सैटना पिर साथको में अरे मूर्द कारलत वैक्या हैं एजाट श्वें में जब सकते कर दो सकतना हैं कर दो